नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता हूं आप ही के यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, हम लोग यहाँ डिस्कशन करने वाले हैं अबाउट KPIT टेक्नोलॉजी शेयर के बारे में, जहां पर आज शेयर में अच्छी खासी आज गिरावट देखने को मिल रही है। तो किस कारण से गिरावट हुई आ, उसको हम लोग चेक करेंगे। देन आफ्टर दैट कंपनी का फंडामेंटल पार्ट को चेक करेंगे, कंपनी का टेक्निकल को चेक करेंगे एंड ब्रोकरेज रिपोर्ट क्या निकल कर आ रहा है, मैनेजमेंट कमेंट्री कैसा है, इन सभी चीजों को चेक किया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अबाउट KPIT टेक्नोलॉजी। यहाँ पर इसका भी भाव चल रहा है वन थाउजेंड फोर एटी फाइव का नाइन परसेंट का भारी भरकम यहाँ पर आज गिरावट देखने को मिल रहा है। कंपनी का फंडामेंटल से स्टार्ट करेंगे, जहां पर इसका मार्केट कैप चेक कीजिएगा तो 40,518 करोड़ का है। स्टॉक का पीपीआई 55.8 है, इंडस्ट्री का 37.8 है। देख सकते हैं अभी इसका थोड़ा वैल्यूएशन कंसर्न यहाँ पर देखने को मिला, कंपनी का वैल्यूएशन थोड़ा महंगा हो गया। पीआर स्कोर 9 का है, 9 से जितना करीब उतना अच्छा बनाया तो 9 है तो बहुत शानदार पीआर स्कोर है, प्रॉफिटेबल स्टॉक है। देख सकते हैं कोई भी शेयर प्लेज नहीं है एंड यहाँ पर डेट कंपनी का 349 करोड़ का है। इसके मार्केट कैप से अगर कंपेयर कीजिएगा तो ऑलमोस्ट ये डेट फ्री कंपनी यहाँ पर है। तो फंडामेंटल बहुत शानदार है। एक ही चीज थोड़ा नेगेटिव है, वो है कंपनी का स्टॉक का स्टॉक का पी बाई रेशियो। प्रमोटर का होल्डिंग 39.5% है, तो रिमेनिंग स्टेक होल्डर की क्या स्थिति है जरा उसको हम लोग चेक कर लेते हैं। और उसके बाद साथ ही साथ ये भी बताना चाहूंगा, इसका देख सकते हैं हाई 52 का है 1929 का एंड यहाँ से देख सकते हैं अच्छा खासा करेक्शन ऑलरेडी स्टॉक में आ चुका है। लो है 1091 का यहाँ पर देखने को मिल रहा है। चलिए कंपनी का शेयरहोल्डिंग हिस्ट्री को चेक करेंगे। तो देख सकते हैं प्रमोटर का स्टेक कांस्टेंट है, यहाँ पर किसी ने बिकवाली किया है तो एफआई ने किया है 22.23 से गिर करके 20.95। यहाँ पर जो भी एफआई ने बेचा है उसको देख सकते हैं डीआई ने खरीदा 17.52, 16.64 से बढ़ करके 17.52 एंड साथ ही साथ पब्लिक ने भी खरीदा 20.63 से बढ़ करके 21.11% हो रहा है। यानी कि देख सकते हैं अगर सबको जोड़ दीजिएगा तो अप्रोक्सीमेटली लगभग 79% स्टेक ऑन होल्ड कर रहा है। तो प्रमोटर, एफआई, डीआई तीनों मिलकर के होल्ड कर रहे हैं, जो कि बहुत ही स्ट्रांग है, अच्छा यहाँ पर शेयरहोल्डिंग हिस्ट्री देखने को मिल रहा है। अब आगे बढ़ते हैं, रीजन फॉर करेक्शन। आज के दिन में शेयर में अच्छी खासी क्यों गिरावट देखने को मिल रही है उसको जरा चेक करेंगे। तो सबसे पहला रीजन बन रहा है वो है कंपनी का रिजल्ट। साल दर साल चेक कीजिएगा, ये देखिए सितंबर 2023 है, ये सितंबर 2024 है। तो रेवेन्यू में अच्छा खासा शानदार उछाल है, लगभग 1200 से बढ़ करके यहाँ पर 1500, 1471, 1471 हुआ है, लगभग 23% का यहाँ पर उछाल देखने को मिल रहा है। एंड क्वार्टरली बेसिस में चेक कीजिएगा तो 1365 से बढ़ करके 1471 हो गया, यहाँ भी आठ परसेंट, एट परसेंट का उछाल देखने को मिल रहा है। तो रेवेन्यू के टर्म्स में रिजल्ट तो अच्छा है, लेकिन प्रॉब्लम कहाँ पर आ गया कंपनी का, हम लोग चेक करेंगे नेट प्रॉफिट ईयरली बेसिस में 141 से बढ़कर के 204 हो गया। यहाँ भी देखिए 44% का उछाल है, 44% का उछाल है। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ पर है, वो है प्रीवियस क्वार्टर से कंपेयर कीजिएगा तो देख सकते हैं फ्लैट सा रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिला, फ्लैट रिजल्ट है, कोई भी चेंजेस ज्यादा देखने को नहीं मिल रहा है। अगर आप डीपली इसको एनालाइज कीजिएगा तो यहाँ देख सकते हैं अभी आया है 2037, प्रीवियस, प्रीवियस क्वार्टर में था 2041, यानी कि यहाँ पर हल्की सी गिरावट ही देखने को मिल रही है कंपनी के नेट प्रॉफिट में। तो रीजन क्या बना वह अगर जून क्वार्टर से कंपेयर कीजिएगा कंपनी कंपनी का अभी का रिजल्ट को, तो यहाँ पर नेट प्रॉफिट में मार्जिनल फॉल देखने को मिल रहा है इस कारण से। तो रिजल्ट जो रहता बहुत खराब नहीं था, लेकिन जो कि प्रीवियस क्वार्टर से गिरावट हुई इसलिए यहाँ भी गिरावट देखने को मिल रही है। सेकंड बहुत बड़ा रीजन बना वो है मैनेजमेंट कमेंट्री। मैनेजमेंट कमेंट्री बहुत ही कॉशियस मोड में आया, देख सकते हैं KPIT Tech management shares cautious commentary for the second half. Second half में जो आएगा उसके लिए बहुत ही कॉशियस है, यानी जो कमेंट्री जो आया वो उतना पॉजिटिव नहीं लगा, मार्केट को उतना पसंद नहीं आया, इस कारण से भी शेयर में गिरावट देखने को मिल रही है। देखिए KPIT Tech के सीईओ केशवर पाटिल का कहना है कि that the revenue will be at the lower end of 18% to 22% growth guidance. यहाँ पर लोअर एंड में रहेगा इनका revenue, however the profitability will be better. उनका ये भी कहना है कि certain project delay that resulted in cautious commentary but underlying growth remains good. तो मैनेजमेंट कमेंट्री उतना स्ट्रांग नहीं आया, ये चीज भी मार्केट को पसंद नहीं आया। अब क्वेश्चन ऐसा कि इस जगह पर हम लोगों को क्या करना चाहिए, तो यहाँ पर देखिए दीपन मेहता, उनका कहना है कि you have to temper expectation from KPIT Tech and is trading at extremely rich valuation. The valuation यहाँ पर काफी हाई हो चुका है and base effect also come into play. And overall I think that yes, this entire EV story, uh, there is, seems to be some doubt which are rising over there. So I will be a bit careful in KPIT Tech. At least I would not like to make any fresh. उनका कहना है कि अभी मैं फ्रेश इन्वेस्टमेंट नहीं करूंगा, but the existing shareholder who are sitting on lot of profit can ride out this kind of rough spot for some time. जो प्रॉफिट में है वो अभी राइड कर सकते हैं, but on the whole we need to be bit careful in such stock which are focus specifically on one particular vertical and any kind of slowdown in that vertical can certainly impact the profitability. तो इनका कहना है कि अभी जो जिस निश सेगमेंट में ये रन कर रही है, जैसे कि ईवी का थीम खासकर इस स्टॉक में है, तो यहाँ पर जो रहता है अगर किसी कारणवश किसी तरह से भी कोई प्रॉब्लम यहाँ पर आता है तो इस स्टॉक में अच्छी खासी गिरावट भी आ सकती है। जो, जो थीम, जो थीम के कारण ये आउट परफॉर्मेंस यहाँ पे देखने को मिला है वहां पर स्लो डाउन भी आ सकता है। तो अब आगे बढ़ते हैं, ब्रोकरेज रिपोर्ट को जरा चेक कर लेंगे, ब्रोकरेज की तरफ से क्या अपडेट आ रहा है। तो देखिए यहाँ पर अपडेट आ रहा है फ्रॉम, फ्रॉम जेपी मॉर्गन, जहाँ जेपी मॉर्गन की तरफ से जहाँ पर उन्होंने मेंटेन किया है, ओवरवेट कॉल दिया है rating on KPIT Tech, but it has reduced the share price, target 1900 का उन्होंने फिक्स किया है, टारगेट प्राइस को रिड्यूस किया है, लेकिन अभी भी रेटिंग ओवरवेट रेटिंग के साइड में है। और उनका कहना है कि यहाँ से भी अगर अपसाइड पोटेंशियल है तो 15.9%, 16% यहाँ से अपसाइड पोटेंशियल यहाँ से भी देखने को मिल सकता है। कंपनी ने लोअर किया है financial 25 constant currency revenue growth forecast to lower end of 18 to 22% guidance, citing delay in deal ramp ups and closure along with shift towards offshoring to provide cost efficiency for the client. तो ये सभी चीजों को हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया है। इंपॉर्टेंट क्या है, रेटिंग अभी भी ओवरवेट है, टारगेट 1900 का है। जेपी मॉर्गन एंटिसिपेट करी softer second half for the company with potential impact on financial 2026 due to, due to a weak exit rate. ये अपडेट आ रहा है ब्रोकरेज के तरफ से। आगे बढ़ते हैं, कंपनी का चार्ट को चेक करेंगे तो चार्ट काफी बेरिश हो चुका है। सबसे पहला चीज इसके लिए रेजिस्टेंस का जो रेंज था वो था 1870 से 1890 की रेंज में, कई बार देख सकते हैं इसी जगह पर इसे रेजिस्टेंस मिला, देख सकते हैं। एंड इस बार फिर से रिवर्सल जब हुआ तो इसे उससे पहले यहाँ पर इसको रेजिस्टेंस आ गया, बिकवाली यहीं से स्टार्ट हो गई, देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट लेवल था, एक था 50 डे मूविंग एवरेज जो कि ब्लू कलर की लाइन है 1750 के रेंज में था, एंड दूसरा 200 डे मूविंग एवरेज जो कि 1600 के रेंज में था, दोनों ब्रेक हो चुका है। तो जो कैंडल जो फॉर्म हो रहा है आपका 250 डे के नीचे में फॉर्म हो रहा है। 1630 के नीचे में अगर क्लोजिंग आ जाता है तो फिर यहाँ पर आपको अच्छा खासा बेरिश सेंटीमेंट देखने को मिल सकता है, जो कि इसे लगभग 1340 1350 तक ले जाने की ताकत रखता है। सो चार्ट काफी बेरिश हो सकता है, बस ध्यान देना है 1630 के नीचे में क्लोजिंग ना आए। क्वेश्चन ये बनाया जाता है कि इस जगह पर मैं क्या करूंगा, तो मैं यहाँ पर जब तक ये 1630 के ऊपर में क्लोजिंग नहीं आता है मैं यहाँ पर बाई साइड की ओर नहीं जाऊंगा। 200 मूविंग एवरेज के ऊपर में क्लोजिंग होना सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर होगा तभी मैं बाई साइड की ओर जाऊंगा, अदरवाइज नो, मैं यहाँ पर कोई बाइंग नहीं करने वाला हूं अभी करंटली। सो ये था complete update regarding KPIT Technologies. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.